हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग? चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सुबह से मैंने अपना वीडियो स्टार्ट किया। स्वागत है आप लोगों का मेरे चैनल में। तो जो भी चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी कर देना आप लोग। तो अभी ये बाहर जा रहे हैं किसी काम से और मैं अपना घर संभाल रही हूँ। सुबह हम दोनों जल्दी जग गए थे, बल्कि बच्चे तो उठे भी नहीं थे। मैंने दो कप चाय बनाई, उसके बाद मैं नहाने चली गई थी। नहा के आई तो फिर मैंने आलू रख दिए बॉयल होने के लिए। पराठे बना लूँगी या फिर कचौड़ी बना लूँगी, क्योंकि बच्चे खुश होके खा लेते हैं। और आज मुझे बेडशीट चेंज करनी थी तो मैं बेडशीट को चेंज करूँगी और घर संभाल दूँगी। थोड़ा सा मुझे टाइम मिल जाता है ना नाश्ते से पहले तो ये छोटे मोटे काम मैं अपने निपटा लेती हूँ। इससे क्या होता है कि मुझे भी आसानी हो जाती है और घर भी संभला संभला सा लगता है ना तो सही रहता है। और नाश्ता भी करेंगे ना आराम से बैठ के तो ज़्यादा टेंशन भी नहीं रहेगी कि मुझे कुछ ज़्यादा काम करना है। तो फिर मैं धीरे धीरे अपने काम निपटा लेती हूँ। और अभी मैं आई हूँ किचन में तो किचन में मैंने आलू जो बॉयल होने के लिए रखे थे ना, गैस तो बंद कर दी थी और ये हो भी गए थे आलू। तो वही मैं चेक कर रही थी और सारे आलू मैंने एक एक करके निकाल लिए, इनको अच्छे से ठंडा कर लूँगी और इनको छील लूँगी। तो नाश्ते में मैं बनाऊँगी कचौरी। तो कचौड़ी बच्चे खुश होकर खा लेते हैं ना, इसलिए बीच बीच में मैं कभी कभार बना लेती हूँ। हाँ ये बात है कि मैं कभी वीडियो में जल्दी से दिखा नहीं पाती। बाकी चीज़ें तो मैंने बहुत बार शेयर की है, जैसे आलू के पराठे हो गए, इडली हो गई, बाकी चीज़ें तो मैं दिखाई देती हूँ आप लोगों को। हाँ कचौरी मैं मतलब कभी कभार दिखाती हूँ। कचौरी बोलते हैं, कचौड़ी बोलते हैं, मुझे नहीं पता, कचौरी बोलती हूँ मैं तो इनको। तो बस आलू छील लूँगी और आलू को ना अच्छे से मतलब कद्दूकस में ही कस लूँगी मैं, जो कि इसमें कोई भी घाटे वगैरह ना हो। और ना वो एकदम स्मूथ सा वो इसका पेस्ट बन जाता है ना, आलू की पिट्ठी जो होती है तो वो बिल्कुल आटे के जैसी बन जाती है, इसे कद्दूकस करके बनाते हैं। तो इसलिए मैं ज़्यादातर आलू को कद्दूकस कर लेती हूँ। तो आलू मेरे छिल गए, इनको बस कद्दूकस करूँगी और इसमें मिलाऊँगी बाकी के मसाले जो भी मुझे। और किचन भी मेरी साफ़ है क्योंकि रात को मैं क्लीन करके सोती हूँ और खाना वाना खा के बर्तन धो लेती हूँ और जो होते हैं ना दूध के बर्तन वो रह जाते हैं मेरे कई बार। कई बार तो क्या होता है साथ के साथ धो के रख देती हूँ, अगर दूध जल्दी पी लेते हैं तो। बच्चे क्या करते हैं बिल्कुल लेटने के टाइम पे दूध पीते हैं ना तो वो फिर रह जाते हैं मेरे। कई बार मुझे आलस आ जाता है तो वो नहीं धुल पाते मेरे, फिर वो मैं सुबह ही धोती हूँ। और दो कप जो चाय बनाई थी वो है मेरे और ज़्यादा बर्तन तो है नहीं। तो चलिए इसमें मसाले मिला लेते हैं। इसमें मैंने लाल मिर्ची डाल दी, नमक डाल दिया, पिसा हुआ धनिया डाल दिया खूब सारा, हल्दी और थोड़ा सा गरम मसाला। इसमें अगर भुना हुआ जीरा हो ना उसका पेस्ट भी डाल सकते हैं, मेरे पास है नहीं तो मैंने नहीं डाला, कई बार मैं बना के रख लेती हूँ। तो इसमें मैंने अजवाइन डाल दी आटे में। तो ये मैं कचौरी का आटा तैयार कर रही हूँ, तो इसमें थोड़ा सा तेल भी जाएगा मोइन के लिए, क्योंकि तभी वो कचौरी जो है करारी सी बनेगी। तो इसमें मैंने लगभग दो चम्मच तेल डाला और ये मेरा आठ नौ पूरी का आटा होगा। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी और बस आटा अच्छे से सॉफ्ट सा डो इसका लगा लूँगी।
तो इसका आटा ना अच्छे से लगाना होगा क्योंकि ये पूरी मतलब कचौरी बनेगी ना तो कचौरी का आटा बिल्कुल सॉफ्ट होना चाहिए ताकि पूरियाँ फूले भी अगर हम हम बनाते हैं तो। तो इसलिए मैंने इसे अच्छे से लगा लिया था और थोड़ी देर के लिए रख भी दिया था, सॉफ्ट सा हो गया ना तो अब मैं आई हूँ किचन में। तो चलिए अब बनाने की तैयारी करते हैं। तो मैंने कढ़ाई रख दी है और कचौरी बनाने की तैयारी, बस मैं अपना जो भी चीज़ें मैंने तैयार की थी वो सारी चीज़ें तैयार कर ली और अब फटाफट से बनाऊँगी। और हाथों से ही इसे बनाती हूँ मैं, बेलना तो है नहीं क्योंकि मैं बेलती हूँ ना तो आलू निकलने का डर होता है तो मैं कचौड़ी क्या करती हूँ, इसे फोल्ड करके इसमें भर के और जितना हाथों से दबा दबा के बना देना, या तो चकले पे रख के दबा दबा के कर दो या फिर हाथ से थोड़ा सा तेल लगा के और इन्हें दबा दबा के बना देते हैं ना तो कचौड़ी फूली हुई भी बनती है और अच्छी बनती है करारी सी। तो अभी मैं हाथों से ही इसे बना रही हूँ, मैंने चकले बेलन का इस्तेमाल तो किया नहीं और इससे भी मेरी अच्छी बन गई थी। और बल्कि मैंने दो तीन पूरियाँ जो आप लोगों को दिखाई ना वो तो मेरी फूली भी नहीं, और बाकी जो बाद में बनाई ना तो वो अच्छी फूली फूली बनी थी। फिर मैंने सोचा चलो आज वीडियो में मेरी कचौरी अच्छी आनी नहीं होगी तो मैंने फिर दोबारा दिखाया नहीं। तो जो दो तीन पूरी मेरी बनी थी वो मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ, ये बिल्कुल करारी बनी। तो चलिए बाकी कचौरी भी ऐसे ही तैयार कर लेंगे और फिर एक साथ में एक के बाद एक डालती जाऊँगी तेल। तो चलिए मेरी कचौरी बन रही है जब तक एक बात आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। आप लोगों ने देखा होगा कि आजकल लेडीज़ टाइटल डाल रही है सुबह पाँच बजे जग के मैं अपने काम में लग गई या छः बजे जग के, और आज से ही नहीं काफ़ी टाइम से डाल रही है। और सच बताऊँ तो मैंने भी यूज किया है इस टाइटल का। तो एक चीज़ तो है, अगर हम पाँच बजे का डालते हैं, दो मतलब पाँच बजे का डालते हैं और चार बजे का डालते हैं तो भी चल जाता है, क्योंकि किसी किसी के हस्बैंड जाते हैं ना ऑफिस तो वो सुबह जल्दी भी जाते होंगे, दूर जाना होता होगा तो सुबह चार बजे भी उठ के खाना बनाते होंगे क्योंकि लंच भी तैयार करना होता है। तो ये तो ठीक है यहाँ तक तो। कोई कोई बोलता है तीन बजे जग के बनाया, कोई बोलता है साढ़े तीन। तो मुझे ये लगता कि इतनी जल्दी जग के करना क्या है और इतनी जल्दी जग के काम कौन करता अभी घर के, सारा दिन करते क्या है हम लेडीज़ से घर का काम ही तो करते हैं। अगर हम लेट उठेंगे तो काम नहीं होगा हमारा। मुझे तो ये लगता है कि इतनी जल्दी डाल के मतलब टाइटल तो डाल देते हैं, इतनी जल्दी जगता कौन है पता नहीं।
तो मतलब ये है ना एक कंपटीशन है इस तरीके का कि कोई बोल रहा है छः बजे जग गए, पाँच बजे जग गए, कोई दो बजे तक ना बता दे, एक बजे ना बोल दे, कोई ये ना बोल दे कि मैं पूरी रात ही जगी रही और काम ही करती रही घर का। तो वो चीज़ मुझे थोड़ी सी लगती है कि इतनी जल्दी तीन, साढ़े तीन बजे उठ के कौन काम करता है घर का। तो चलिए मैंने तेल सारा निकाल दिया, कढ़ाई का पलट दिया, बर्तन सब खाली कर लिए और कचौरी में खा के भी आ गई, दही के साथ खाई और बच्चों ने चाय के साथ खाई, ये नहीं खाते दही के साथ। तो नाश्ता वास्ता करके मैं लग गई हूँ अपने बर्तन धोने में, किचन मैंने क्लीन कर दी, काउंटर टॉप भी मैंने साफ़ कर दिया। हाँ गैस साफ़ करनी है तो वो मैं बर्तन धोने के बाद करूँगी, तो उससे पहले मैं बर्तन धो और प्याज लेके आई थी तो वो भी रखी है, आज तो वो भी टोकरी में नहीं डाली, उन्हें भी डालूँगी क्योंकि अभी ना मेरी झाड़ू नहीं लगी। मैंने बस घर संभाला था, उसके बाद मैं कचौरी बनाने में लग गई। कचौरी बनाने के बाद मैंने किचन संभाली, किचन के बाद मैंने बर्तन धोए, इसके बाद फिर जाऊँगी झाड़ू लगाने और फिर लगाना पोछा, तो ये काम मेरा रह जाएगा। और डस्टिंग देखती हूँ गुड़िया कर देगी क्योंकि आजकल बच्चे घर पे ही है ना, छुट्टियाँ पड़ी हुई हैं, तो थोड़ा बहुत तो वो भी हेल्प करा देते हैं हल्की फुल्की सी ऐसे ही। और गुड़िया ना मतलब काम उसे बताते हैं ना तो वो सफाई से करती है बिल्कुल, ऐसा नहीं है कि मैंने उसको काम बोला और थोड़ा बहुत कर दिया और बैठ गई, मुझसे ज़्यादा अच्छे से कर देती है वो, मुझे लगता है। लगता क्या है मतलब वो करती है अच्छे से। चकला बेलन भी मैंने पहले ही भिगो के रख दिया था, ये है ना दो दिन से नहीं धुला मेरा, क्योंकि है ना इसे एक टाइम धो देते हैं ना तो ज़्यादा वो आटा इस पर चिपकता नहीं है, और कई बार हो जाता है दो तीन दिन हो जाते हैं जो कि धुलता नहीं है, वैसे तो रोज़ धोना चाहिए। तो मैंने चकला बेलन भिगो के रखा और पानी डाल दिया था उसमें, तो बस बर्तन भी फटाफट से धो लूँगी। और बर्तन भी इतने सारे हो जाते हैं ना, चाहे कितनी बार भी धो लो। तो बस अब मुझे ये प्याज ट्रांसफ़र करनी है, और ना ये दो तीन दिन से थैली में रखी थी, जिसकी वजह से कुछ प्याज तो ना थोड़ी वैसी हो गई जो मुझे लग रही थी ना, मतलब ख़राब तो है नहीं, पर थोड़ा सा उनका ना जो रैपर सा ऊपर का जो वो होता है छिलका, वो थोड़ा सा मुझे लग रहा है गीला गीला सा, तो वो मैंने ऊपर रख दिया। उन्हें काट के देखूँगी, अगर ठीक होगी डालने लायक तो डाल दूँगी, वरना फिर रहने दूँगी। और बस अब लगाऊँगी झाड़ू। तो मैंने सारा घर संभाल दिया, बस फ्रिज से यहाँ पे ठीक नहीं किया था तो ये भी सही कर दिया। और यहाँ से ना मुझे जाले से दिख रहे थे तो वो भी मैंने साफ़ कर दिए। और जाले आजकल इतनी जल्दी जम रहे हैं ना, तो दोनों कमरों में भी मुझे साफ़ करने हैं और पंखा भी साफ़ करना है, तो जल्दी आप लोगों के साथ वीडियो शेयर करूँगी। तो इसलिए मैंने सोचा चलो आज तो करती नहीं हूँ, वैसे भी लेट हो रहा है, आज उठे भी लेट थे, तो मैंने सोचा चलो कोई बात नहीं, आज नहीं करती, कल दिखाऊँगी, तो करूँगी तो मतलब दिखाऊँगी आप लोगों को। तो ये हो रहा शाम का टाइम, तो ये मेरा डिनर की तैयारी हो रही है। आज मैं बनाऊँगी टिंडे की सब्ज़ी।
आज ना मैं मतलब कुछ अलग सा हरी सब्ज़ी खाने का मन था। मैंने इनको बोला या तो घिया या टिंडे लेते आना, क्योंकि तोरी भी मैं कई बार बना चुकी इस सीज़न में। तो फिर ये टिंडे लेके आए तो मेरा मन था या तो मैं इनको भर के बना लूँ, भरवा टिंडे अच्छे लगते हैं। तो फिर मैंने सोचा नहीं, आज इन्हें सिंपल ही बनाती हूँ। देखा ना आप लोगों ने, मैंने चार वो लगा दिए थे इसमें कट कि मैं इसे भरवा टिंडे बनाऊँगी। और अमचूर भी रखा था मेरे पास, जो जो चीज़ें इसमें डलती है वो सब थी। फिर मैंने सोचा नहीं, फिर कभी शेयर करूँगी फुर्सत में, आज बस जल्दबाजी में बना लेती हूँ। तो बस बना के और जल्दी से ऊपर चले गए थे हम लोग बैठने के लिए, क्योंकि हवा अच्छी चली हुई है ना तो इसलिए मैं खाना जल्दी बना लेती हूँ। जल्दी भी क्या लेट ही हो गया था। और टिंडे में ना गरम मसाला बड़ा अच्छा लगता है तो इसलिए मैंने साबुत गरम मसाला डाला है इसमें। तो सबसे पहले मैंने तेल में गरम मसाला डाला है। गरम मसाले में है लौंग, धनिया, काली मिर्ची और जीरा। और उसके तड़कने के बाद मैंने तो प्याज डाल दी। प्याज को भी अच्छा सा गोल्डन होने तक भून लेंगे। तो इसमें ना ये गरम मसाले का या तो पिसा हुआ डाल दो, पिसा हुआ नहीं है तो साबुत का भी छोंक लगा के बनाते हैं ना तो टिंडे की सब्ज़ी में अच्छा लगता है। तो बस प्याज को भी गोल्डन होने तक भून लेंगे। और टिंडे मैंने तो बस साथ में मैंने हरी मिर्ची भी डाल दी थी प्याज में। उसके बाद मैंने इसमें हल्दी डाली, लाल मिर्च डाली और पिसा हुआ धनिया डाला, थोड़ा सा इसमें डाला था गरम मसाला। तो उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद मैं इसमें डालूँगी टिंडे। तो मैंने ना थोड़ा मसाला भून लिया था और इनका ना फ्लेवर अच्छा आता है अगर मसाला हम ऐसे डाल के बनाते हैं ना तेल में। तो बस टिंडे को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ी देर इसे ऐसे ही सिम करके पकने के लिए छोड़ दूँगी। और फिर ये ना सिम आँच पे ना धीमे धीमे पकते हैं ना तो अच्छे सॉफ्ट बनते हैं और पानी भी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो बस इसे अच्छे से मसाले में मिक्स कर लेंगे और उसके बाद इसमें डाल दूँगी नमक। हाँ मैंने इसमें टमाटर भी डाले हैं दो काट के, क्योंकि खट्टे खट्टे से ना अच्छे बनते हैं। अमचूर वगैरह भी इसमें डाल सकते हैं, लेकिन मैंने नहीं डाला। मैंने बस दो टमाटर थे, वही इसमें ऐड किए हैं। तो अभी मैंने किया इसमें नमक ऐड और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लूँगी और ढक के सिम करके पकने के लिए छोड़ दूँगी। तो कैसी लगी आपको वीडियो? अच्छी लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। और वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर कर दिया करो आप लोग। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।